धूर्त चूहा कहानी बहुत ही प्रसिद्ध है। यह एक कहानी है जो हमें यह शिक्षा देती है कि जितना छोटा दिखने वाला हो, उतनी ही बड़ी चालें चल सकता है। एक समय की बात है, एक छोटा और धूर्त चूहा था। उसका नाम चिंटू था। वह अपनी चालाकी के कारण अपने आसपास के जंगल में प्रसिद्ध था। वह बहुत ही बुद्धिमान और चतुर था। एक दिन चिंटू ने एक भले में एक ट्रैप में फंसा हुआ देखा। वह ट्रैप में फंसे चूहे के पास गया और कहा, भले के अंदर खोजने के लिए खुदा न करें, वहां कोई खास खाने का नहीं मिलेगा। चूहा ने चिंटू की बातों को सुना और उसे इतना भरोसा हो गया कि वह उसके साथ ट्रैप में चढ़ गया। लेकिन जैसे ही वह ट्रैप में चढ़ा, ट्रैप बंद हो गया और वह फंस गया। चिंटू ने धोखा किया और चूहे को ट्रैप में फंसा दिया। चूहा बहुत चिंतित हो गया और उसने खुद को यह सोचते हुए पाया कि अब वह दूसरों के भी धोखे खाने लायक है। कुछ दिनों बाद चिंटू ने एक और चूहे को धोखा देकर उसे भी ट्रैप में फंसा दिया। इस प्रकार चिंटू ने अनेक चूहों को धोखा दिया और उन्हें ट्रैप में फंसा दिया। एक दिन एक बुजुर्ग चूहा ने चिंटू की चालाकी का पता लगा लिया। उसने चिंटू को सिखाया कि धोखा देने से अच्छा है अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करें। चिंटू ने उस बुजुर्ग चूहे की सलाह मानी और उसने ट्रैप को चीरकर बच निकल लिया। उसके बाद वह अपनी चालाकी का प्रयोग नहीं करता और अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग करता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि चालाकी से कुछ वापस मिल सकता है, लेकिन बुद्धिमत्ता से वहां सच्चा सफलता होती है। इसलिए हमें हमेशा ईमानदारी से काम करना चाहिए।